DDS Academy, the most trusted institute in Nagpur for JEE NEET.
भंडारा शहर के मुख्य व अति व्यस्त गांधी चौक में रविवार की रात करीब साढ़े दस बजे एक दिल दहला देने वाली घटना हुई है, जहां मामूली विवाद हत्या तक पहुंच गया। इस घटना के बाद भीड़ ने हमलावरों को पकड़ लिया और पीट पीट कर उन्हें भी जख्मी कर दिया। हालांकि इस घटना में लस्सी सेंटर चालक की रात में ही मौत हो गई, जबकि हमलावर युवक की सुबह nagpur के अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई है। इस घटना से शहर में हड़कंप मच गया है और पुलिस के साथ राज्य रिजर्व पुलिस बल की एक टीम को भंडारा शहर में तैनात कर दिया गया है।
बताया जा रहा है कि मृतक लस्सी सेंटर चालक अमन नंदुरकर उम्र 23 वर्षीय और 18 वर्षीय हमलावर युवक अभिषेक सरीश दाने हैं। जानकारी के अनुसार मृतक अमन गांधी चौक स्थित आदर्श टॉकीज के सामने दुर्गा लस्सी की दुकान चला रहा था। शनिवार को अमन के लस्सी सेंटर में विक्की मोगरे और विष्णु का अमन से झगड़ा हो गया था। लोगों की मध्यस्थता से विवाद को सुलझा लिया गया, लेकिन रविवार रात करीब साढ़े दस बजे विक्की मोगरे विष्णु अपने कुछ साथियों के साथ अमन की दुकान पर पहुंचे और अमन से विवाद खत्म करने की बात कहकर बात करने लगे। वहां विवाद सुलझने के बजाय विवाद बढ़ता चला गया और आरोपी अभिषेक परिदाने ने गुस्से में आकर अमन के पेट में चाकू घोंप दिया। अमन खून से लथपथ वहीं गिर पड़ा। मौके पर मौजूद अमन के पिता, चाचा, उसका दोस्त आकाश कड़ूकर व अन्य लोगों ने अभिषेक के हाथ से चाकू छीन लिया, जिसके बाद स्थानीय भीड़ ने अभिषेक को पकड़ लिया और उसकी जमकर पिटाई कर दी। इस बीच उसके साथी फरार हो गए। दोनों को चोट लगने पर अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने अमन को रात में ही मृत घोषित कर दिया। यह जानने पर अमन के दोस्तों ने अभिषेक को अस्पताल में फिर से पीटा, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया और इलाज के लिए उसे nagpur के मेवा अस्पताल में रेफर कर दिया गया, जहां ज्ञात हुआ कि आज सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे अभिषेक ने भी अपना दम तोड़ दिया। इस घटना से शहर में हड़कंप मचा हुआ है और पुलिस के साथ राज्य रिजर्व पुलिस बल की एक टीम को शहर में तैनात कर दिया गया है। पुलिस मामले की अधिक जांच कर रही है। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।
Enroll now. For more details, call.